So welcome to the video. My name is Dr.Arpit Bankhede and I am a graduate of BVSc and AH. तो मैं आप लोग को आज डिस्कस करने वाला हूँ कि वेटनरी की जो डिग्री है उसमें आप लोग Best Veterinary Colleges कौन से है इंडिया में, Top 10 Veterinary Colleges कौन से है, क्योंकि हमारे दिमाग में कई बार ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि हम बेस्ट कॉलेज से ही डिग्री करना चाहते हैं। If we want our degree we want from the best colleges of India. तो आपको आज मैं वही बताने वाला हूँ। और सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि हम लोग क्यों बेस्ट देख रहे हैं, बेस्ट क्यों? तो बेस्ट पीछे, बेस्ट क्यों के पीछे यही रीज़न है कि हम लोग बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर देखेंगे, बेस्ट PLACEMENTS देखेंगे, वहाँ पर एडमिशन की प्रोसेस क्या है ये देखेंगे। सारे कॉलेजेस में मैं आपको यही बताने वाला हूँ। जितने भी मैं आपको Top 10 Colleges बताऊँगा सबकी मैं आपको एडमिशन प्रोसेस भी बताऊँगा और वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, वहाँ की फैसिलिटीज़ कैसी है, दूसरी सब बातें, PLACEMENTS कैसे होते हैं, और ये सब कुछ हम डिस्कस करके ही किसी कॉलेज को रैंक करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको आज डिस्कस यही सब करने वाला हूँ। और आपको एक बात और बता दूँ शुरू करने से पहले कि जो प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं वेटनरी के और गवर्नमेंट कॉलेजेस होते हैं उसमें मेन डिफरेंस होता है फ़ीस का। ऑब्वियसली फ़ीस जो है वो प्राइवेट कॉलेजेस में बहुत ज़्यादा लगती है, मतलब लैक्स में फ़ीस लगती है, 4 टू 5 लैक्स पर ईयर भी लग सकती है। और जो गवर्नमेंट कॉलेजेस है वहाँ पर जो फ़ीस लगती है बहुत ही नॉमिनल फ़ीस लगती है, सिक्सटी, फिफ्टी, सिक्सटी थाउजेंड्स के आसपास लगती है, फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड्स के आसपास लगती है। और जैसे जैसे आप टॉप कॉलेजेस की तरफ बढ़ते हैं, मतलब आप जितने टॉप कॉलेज में जाएंगे तो उतनी फ़ीस आपको कम लगेगी। इसके साथ साथ कई सारे स्कॉलरशिप प्रोग्राम्स रहते हैं जो कि आपको एनेबल करते हैं कि आप लोग को और भी कम फीस लगे, जितनी भी फ़ीस आप दें वो सारे आपकी वापस हो जाती है एक तरीके से। तो यहाँ पर ये सारे आपको एडवांटेजेस मिलते हैं अगर आप टॉप कॉलेज से अपनी डिग्री लेते हैं वेटनरी की। तो, तो आइए देखते हैं कि Top 10 Colleges कौन-कौन से हैं हमारे देश के, Top 10 Colleges कौन से, कौन-कौन से हैं वेटनरी के। और ये जो लिस्ट है ये हो सकता है कि आप लोग को लगता हो कि हमारा कॉलेज इसमें इंक्लूडेड नहीं है या फिर आपका कॉलेजेस इसमें शायद नहीं आ पाया है। तो ये जो लिस्ट है ये शायद, अ, हो सकता है कि आपके एक्सपेक्टेशंस पूरी ना कर पाए, क्योंकि हर जगह अलग-अलग लिस्ट दी गई है। तो, अ, आई होप सो कि ये लिस्ट आपको आपकी जो एक्सपेक्टेशन है उसको जस्टिफाई कर पाए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहला जो कॉलेज आता है हमारे इंडिया में Top 10 में, जो फर्स्ट कॉलेज जो फर्स्ट नंबर पे आ रहा है यहाँ पर, तो वो है college of veterinary science Hisar Haryana. तो ये जो कॉलेज है it is a well reputed college of India and it is affiliated with Lala Lajpat Rai University of Veterinary and Animal Sciences. यहाँ पर जो इसका इंफ्रास्ट्रक्चर है काफ़ी शानदार इंफ्रास्ट्रक्चर आपको देखने मिलता है। The college is some of the best colleges of veterinary in India with good, good infrastructure and, uh, dis-, uh, disease free small animal houses. यहाँ पर आपको सारी फैसिलिटीज़ देखने मिलती है और यहाँ पर जो आपको फ़ीस है वो यहाँ पर देखने मिल रही है।
मेरे लेफ्ट साइड में आपको फ़ीस देखने मिल रही है, जो फर्स्ट ईयर की फ़ीस है। आपको मैंने जैसा बताया कि गवर्नमेंट कॉलेजेस में जो फ़ीस होती है that is very nominal. Fifty thousand आपको यहाँ, यहाँ पर देखने मिल रहा है fees, fifty two thousand first second third year and all the, आपको टोटल जो कोर्स है वो दो लाख पैंतीस हज़ार रुपये में हो जाता है। तो it is a very nominal cost. और यहाँ पर जो एडमिशन है बेटा, एडमिशन नीट से हो रहा है, ठीक है। NEET exam is the main source of admission for all the top colleges. मैं आपको पहले ही बता दूँ कि नीट एग्ज़ाम आपको देना ज़रूरी है। जिनको ये नहीं पता कि नीट एग्ज़ाम क्या होती है, तो NEET exam is basically meant for the admission to M B B S and B D S courses. M B B S और बी डी एस कोर्सेज में एडमिशन के लिए नीट एग्ज़ाम होती है। पर बेसिकली uh, अब वेटनरी में भी ऐसा हो गया है कि वेटनरी के भी सारे कोर्सेज में अब नीट एग्ज़ाम के थ्रू ही एडमिशन्स हो रहे हैं, ठीक है। तो फर्स्ट कॉलेज हमने देखा college of veterinary science and animal husbandry Hisar, okay, Haryana में एक कॉलेज है। सेकंड कॉलेज जो हमारे पास निकल के आ रहा है टॉप टेन में, टॉप टेन में जो सेकंड कॉलेज निकल के आ रहा है, एक मिनट रुक जाइए, देखिए GADVASU. GADVASU is the second best college, Guru Anand Dev veterinary and animal science university. It is based in Ludhiana Punjab and it is one of the best colleges अगर आपको VETERINARY SCIENCE की डिग्री करनी है इंडिया में तो, ठीक है। यहाँ पर इसकी कुछ फ़ोटोज़ दी हुई है, इन सब की ऑफिशियल वेबसाइट्स भी है। अगर आपको इसके बारे में ज़्यादा जानना है, इन कॉलेजेस के बारे में, इनके कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए, तो आप लोग इनकी वेबसाइट्स पर जा करके ऑफिशियल वेबसाइट आप डालना, गडवासू ऑफिशियल वेबसाइट गूगल पर डाल डालेंगे, या फिर आप कोई भी कॉलेज का नाम डाल के उसके ऑफिशियल वेबसाइट डालेंगे तो वो आपको अवेलेबल हो जाएगी गूगल पे। इसका इंफ्रास्ट्रक्चर वन ऑफ द मतलब बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर्स है यहाँ पर हमारे इंडिया में। Library, auditorium, hostels, cafeteria, laboratory, hospitals, medical facilities and a good placement also. यहाँ पर काफ़ी कम कॉलेजेस इंडिया में ऐसे हैं वेटनरी के जो प्लेसमेंट भी ऑफर करते हैं, तो यहाँ पर गडवासू उनमें से एक है। और यहाँ पर जो नंबर ऑफ सीट्स है वो आपको देखने मिल रही है कि टोटल यहाँ पर हंड्रेड सीट्स अवेलेबल है। एनआरआई की fifteen seats, self finance seats यहाँ पर सिक्सटीन है, candidate nominated candidates nominated by VCI are nine and seats for students of Punjab states. मैंने जैसे कि आपको पहले ही बताया है कि जो स्टेट के जो बच्चे रहते हैं उनको हमेशा एडवांटेज मिलता है। जैसे कि मैं मध्य प्रदेश स्टेट से बिलोंग करता हूँ, तो मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश स्टेट में जितने भी कॉलेजेस हैं वहाँ पर मुझे प्राथमिकता दी जाएगी, मुझे वहाँ पर एक तरीके से रिजर्वेशन मेरे लिए रहेगा। तो आ, आप जिस स्टेट के हैं आपको वहाँ पर अप्लाई करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ एडवांटेजेस मिलते हैं एज़ कंपेयर टू आप बाहर से किसी स्टेट से आ रहे हैं, तो you get advantage in your own state. यहाँ पर थर्ड जो आपको मैं नाम बताने जा रहा हूँ, जो थर्ड नंबर पे जो बेस्ट टॉप थ्री में जो आ रहे हैं वो Pantnagar Uttarakhand, college of veterinary science and animal husbandry, Pantnagar Uttarakhand. It is one of the best colleges in India to study. और यहाँ पर जो आपको बता दूँ मैं कि ये जो एस्टेब्लिश्ड इन 1960, 1960 है ना, 1960, uh, यस 1960, तो बिल्कुल 1960 में कॉलेज बना था। So you can see that कि इतना पुराना अगर ये कॉलेज है तो यहाँ पर कितने, मतलब कि it is one of the foundation, foundation stones in veterinary in India. और यहाँ पर ये कॉलेज बना था। और ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि फ़ीस इसकी कितनी है, तो मैंने आपको बताया नॉर्मल, नॉमिनल सी फ़ीस आपको देखने मिलती है जितने भी टॉप कॉलेजेस हैं। पर अगर आप प्राइवेट कॉलेज में, अ, कॉलेज में जाओगे तो वहाँ पर आपको 4 से 5 लाख रुपए देखने मिलेगी। और यहाँ पर आप देख रहे हो कि एक साल की छत्तीस हज़ार रुपये फ़ीस है, जो, जो कि आपकी स्कॉलरशिप अगर आपको मिलती है तो वो वापस आ जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कोई भी फ़ीस एक तरीके से नहीं लगती है अगर आपकी स्कॉलरशिप, अगर आपको कोई भी स्कॉलरशिप प्रोग्राम मिलता है तो, ठीक है। तो यहाँ पर, अ, एजुकेटेड आपको पता ही है, वेल एजुकेटेड प्रोफेसर्स, और यहाँ पर आपको जो फैकल्टीज़ मिलती है, जो आपको पढ़ने मिलता है, जिस तरीके की फैसिलिटीज़ आपको मिलती है, लाइब्रेरी से लेकर के हर चीज़, हॉस्टल वगैरह। और यहाँ पर जो फैसिलिटीज़ है उसके साथ साथ आपको ये भी बता दूँ कि eligibility is same as for NEET. NEET exam में जो एलिजिबिलिटी है वही आपकी एलिजिबिलिटी लगती है इन सारे टॉप कॉलेजेस में भी। और इसका एडमिशन भी बेटा कैसे होता है, it, uh, its admission is also based on NEET exam. यहाँ पर लिखा हुआ है ना, you can also take admission on the basis of NEET exam. तो नीट एग्जाम के बेसिस पे यहाँ पर एडमिशन होता है। इसके अलावा फोर्थ, फोर्थ नंबर पर जो कॉलेज आ रहा है हमारे पास, college of veterinary science and animal husbandry, Bikaner, Udaipur, Jaipur, Rajasthan. तो यहाँ पर, अ, बीकानेर का जो कॉलेज है इट इज़, अ, फोर्थ नंबर पे आ रहा है, राजवासु जो, अ, इसे हम बोलते हैं। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट भी है बेटा, आप लोग सभी लोग इनकी ऑफिशियल वेबसाइट भी देख सकते हो अगर आप लोग को देखना है तो। इसकी जो कैपेसिटी है 80 सीट्स है यहाँ पर, सिर्फ only 80 seats are there for the 5 year degree program of BVSc and AH। और यहाँ पर सिर्फ 5, अ, मतलब कि, अ, 80 सीट्स है। और इसके अलावा जो इसकी फ़ीस है that is, uh, I can see that 15,740 per annum. तो सिर्फ 15,000 रुपये आपको देने पड़ते हैं, ठीक है। And if you are seeking admission from self finance seats, then अगर आप सेल्फ फाइनेंस सीट्स करवाते हैं तो आप लोग को 2 लाख रुपीज़ ज़्यादा देने पड़ते हैं। पर, अ, ज़्यादातर जो सीट्स है वो ऑलरेडी फिल हो जाती है, तो सेल्फ फाइनेंस के शायद ऑप्शंस आजकल के ज़माने में अवेलेबल नहीं है। मुझे इस बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, इसलिए I will not say much about this, क्योंकि ये जो कॉलेज है इसमें क्या-क्या कंडीशंस है ये सब आपको, अ, पर्सनली जा कर के वहाँ पर पता करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो है हमारा फोर्थ नंबर पे कॉलेज होता है, it is one of the best colleges. और इसके अलावा मैं बताना चाहता हूँ आपको कि इसका जो एडमिशन होता है that is based on the R P V T. R P V T क्या होता है, राजस्थान में जो, अ, प्री वेटनरी टेस्ट है, और राजस्थान प्री, अ, प्री वेटनरी टेस्ट, तो इसको बोलते हैं आर पी वी टी। तो राजस्थान में बेस्ड ये कॉलेजेस हैं। अगर आप राजस्थान स्टेट से बिलोंग करते हो तो राजस्थान में जो जितने भी कॉलेजेस हैं उनके सारे एडमिशन बेटा आर पी वी टी से होते हैं। R P V T is the exam जो कि आपको देनी है, स्टेट लेवल एग्जाम है। जैसे कि एम पी में होती है M P P V F, P V F T, वैसे ही राजस्थान में होती है आर पी वी टी, ठीक है। तो ये वही कॉलेज है और इसका जो 15% जो सीट्स है that is filled by NEET. 85% seats कैसे भरेगी, आर पी वी टी से।
15% सीट्स भरी जाएगी नीट से, ठीक है। तो ये अपना फोर्थ नंबर का कॉलेज हुआ। फिफ्थ नंबर का कॉलेज है college of veterinary science and animal husbandry Mathura UP. Mathura का जो कॉलेज है फिफ्थ नंबर पे आता है पूरे इंडिया में। और यहाँ पर it, it was established in 1947। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंडीशन सेम है। यहाँ पर जो नंबर ऑफ सीट्स है वो टोटल सीट्स 80 है, ओपन सीट्स 36, पेमेंट सीट्स 18, एनआरआई की 4 सीट है, वीसीआई की 12 सीट्स है, वुमेन कैटेगरी की यहाँ पर 8 सीट्स है और यूनिवर्सिटी वार्ड की यहाँ पर 2 सीट्स है। तो ये पूरा डिस्ट्रीब्यूशन है सीट का यहाँ पर दिया हुआ है, बहुत ही अच्छा यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन दिया हुआ है। और आपको बताना चाहता हूँ कि जो फीस है बहुत ही नॉमिनल सी फीस है, 50,000 रुपीज़ आपको यहाँ पर देखने मिलते हैं अगर आप सेल्फ फाइनेंस कराते हैं। और यहाँ पर 11,000 रुपीज़ आपको देखने मिलते हैं अगर आप नॉर्मली एडमिशन लेते हो तो। तो सिर्फ 11,000 रुपये सिर्फ वो आपको लगते हैं, वो भी आपकी स्कॉलरशिप है तो वो वापस हो जाएंगे। तो इतने कम में आपका यहाँ पर एडमिशन हो जाता है। That is why I am saying कि आप गवर्नमेंट कॉलेज से ही डिग्री करें, गवर्नमेंट कॉलेज और टॉप कॉलेज से ही डिग्री करें तो आपको उसमें ज़्यादा फ़ायदा है, ठीक है। इसके बाद जो हमारा सिक्स कॉलेज, सिक्स नंबर पे जो कॉलेज आता है that is basically Birsa agriculture university Ranchi Jharkhand. और यहाँ पर ये जो कॉलेज है सिक्स नंबर पे यहाँ पर स्टैंड कर रहा है हमारे इंडिया में। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक भी यहाँ पर दी हुई है। ये जो पूरा वेबसाइट है इसकी लिंक भी मैं शेयर कर दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर कमेंट बॉक्स में, तो आप ये सारे जो कॉलेजेस हैं उनकी जो लिस्ट आप देख सकते हो और ऑफिशियल वेबसाइट भी आप देख सकते हो, ठीक है। इसका infrastructure one of the best in India, it is one of the best infrastructure university in India. और यहाँ पर क्योंकि ये एक तरीके से थोड़ा सा, अ, यहाँ पर जो मैं देख पा रहा हूँ कि यहाँ पर ये 1961 में बना था और इसकी भी मतलब वन ऑफ द बेस्ट और one of the oldest college हम इसे बोल सकते हैं। इसके बाद मैं बताऊँ almost everything you will need to become a skillful veterinarian is present in this college. और इसकी जो फीस यहाँ पर है बेटा 13,000 रुपीज़ is the fees, 13,000 rupees आपको लगता है, 13,500। तो इतने कम में आपका एडमिशन होता है। और इसकी जो एंट्रेंस एग्जाम है that is basically Jharkhand combined entrance competitive, uh, entrance exam board, तो J C E C E B जो एंट्रेंस एग्जाम होती है ये आपको देनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये आप ध्यान रख लीजिए कि कौन-कौन से एंट्रेंस एग्जाम हो रही है और कैसे कैसे यहाँ पर आपको ऑल इंडिया कोटा का जो 15% है वो तो सेट है, नीट के थ्रू होगा। 85% जो सीट्स है that is based on this entrance exam. तो अगर आप झारखंड स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप लोग ये एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हो। It is one of the top colleges. इसके बाद बेटा ये वाला जो कॉलेज है ये मेरा कॉलेज है, college of veterinary science and animal husbandry, Jabalpur, Mhow and Rewa में 3 कॉलेजेस है मध्य प्रदेश के। तो मध्य प्रदेश का जो कॉलेज है that is N D V S U जो यूनिवर्सिटी है हमारी, Nanaji Deshmukh veterinary science animal husbandry, that comes on the 7th number on the top 10 colleges in India and it is one of the best university I can say from my personal experience also. और आपको यहाँ पर जो प्रोफेसर्स मिलते हैं, जितने भी टीचर्स मिलते हैं, that is one of the best in their, um, academics also, in their practical fields also. और यहाँ पर जो आपको एक्सपोजर मिलता है that is one of the best in all over the country. और यहाँ के जो प्रोफेसर्स हैं, यहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं, सभी लोग पूरे इंडिया में बहुत ही ज़्यादा टॉप पोजीशंस पे, पोजीशंस पे है। बड़ी बड़ी कंपनीज़ में टॉप पोजीशंस पे अगर आप देखेंगे तो वहाँ के, वहाँ के जितने भी, जितने भी टॉप के जो जितने भी लोग हैं तो सभी लोग महू कॉलेज या फिर veterinary Rewa college, veterinary Jabalpur college से बिलोंग करते हैं। So it is a honour to being a part of this university. और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स है 261 सीट्स है, फ्री सीट्स, फ्री सीट्स यहाँ पर 201 है। वेट, VETERINARY SCIENCE की जो सीट्स है, जो 15% जो सीट्स आती है वीसीआई से, वो 36 है, 36 seats and NRI seats are 24। तो इस तरीके से पूरा डिस्ट्रीब्यूशन है बेटा। अगर आपको इसमें एडमिशन लेना है तो एडमिशन के लिए इस, इसमें दो तरीके से आप एडमिशन ले सकते हो, P V F T and, M P P V, M P P V N F T and NEET exam के थ्रू आप एडमिशन ले सकते हो। 85% सीट्स जो है वो M P P V N F T से भरी जाती है और 15% सीट जो है वो नीट से भरी जाती है। तो this is the seventh number college. And eighth number पे जो कॉलेज आ रहा है Shri Venkateshwar veterinary university Andhra Pradesh and it is based in Andhra Pradesh as you can see. और यहाँ पर जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो भी दी हुई है। And there are 4 institutions of this university. यहाँ पर 4 इंस्टीट्यूशंस है, एक त्रिपुरा में है, एक यहाँ पर गरीविडी में है और पराधुर, परा, पराधातुर, सॉरी अगर मैं उसका नाम गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ तो। और यहाँ पर ये 4 जो इंस्टीट्यूशंस है जो कि इस यूनिवर्सिटी के अंदर आते हैं। Okay, so it is one of the best. आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ मैं, टॉप 10 में एट्थ नंबर पे स्टैंड कर रहा है ये, ठीक है, कॉलेज। तो it is a very very big thing कि टॉप 10 अगर वो इंडिया में आ रहा है तो उसमें कुछ ना कुछ खास बात तो होगी ही। इट इज़ ऑल्सो, यहाँ पर अगर आप देखें तो इसका फ़ीस का जो यहाँ पर दिया हुआ है डिस्ट्रीब्यूशन, 30,000 फीस आपको दी हुई है यहाँ पर। टोटल फीस जो आपकी 5 साल में लगेगी वो सिर्फ एक लाख सत-, सत्रह हज़ार है। तो आपका 5 साल का कोर्स सिर्फ 1,17,000 रुपये में होता है। और अगर आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जाते हो तो आपको एक साल में ही 2 से 3 लाख रुपए एटलीस्ट लगता है सिर्फ एक साल में, ठीक है। इसके अलावा जो हमारा 9th नंबर पर जो कॉलेज आता है that is Bombay veterinary college in Mumbai Maharashtra. अगर आप महाराष्ट्र स्टेट से बिलोंग करते हो तो you can look after this college. It is one of the most reputed colleges in veterinary. और यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ कि, अ, इसकी जो फीस है इसके लिए यहाँ पर डिटेल फीस, फीस, अ, स्ट्रक्चर दिया हुआ है। वैसे जो फर्स्ट ईयर की जो फीस है वो 52,000 है यहाँ पर, ठीक है, महाराष्ट्र में। और इसमें जो एडमिशन होता है that is based on the NEET UG marks. NEET UG में इतने जितने भी आपके मार्क्स आए हैं नीट एग्जाम आपको देनी पड़ेगी अगर आपको इसमें एडमिशन लेना है तो, ठीक है। क्राइटेरिया वहाँ पर सेम है जो नीट, नीट में जो क्राइटेरिया होता है, पीसीबी आपको रिक्वायर्ड होता है, physics, chemistry, English, biology as your subjects in twelfth class आपको रिक्वायर्ड होता है। 17 ईयर्स की एज आपको रिक्वायर्ड है अगर आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं, एटलीस्ट 17 ईयर्स आपका होना चाहिए। और upper age limit are 22 for the candidates. और एस सी एस टी के लिए यहाँ पर जो अपर एज लिमिट है वो 25 ईयर्स होती है। और यहाँ पर 27 ईयर्स होती है फिजिकली चैलेंज जो लोग होते हैं उनके लिए सबसे ज़्यादा जो लिमिट होती है, अपर, अपर लिमिट जो होती है एज की, वो 27 होती है, ठीक है। इसके अलावा जो टेंथ नंबर पे जो हमारे पास कॉलेज निकल के आ रहा है, Nagpur veterinary college. Nagpur veterinary college it is based in Maharashtra. It is one of the best colleges in India. As you can see it is the list of top ten colleges. तो यहाँ पर जितने भी कॉलेजेस हैं इनका कोई कंपैरिजन तो नहीं कर सकता, पर यहाँ पर सारे ही कॉलेजेस एक से बढ़कर एक है। सिर्फ एक लिस्ट में रखने के लिए हमने इसे ऊपर नीचे रखा है, but they are at the same level. यहाँ पर जो पढ़ाई हो रही है, जितना भी सब काम हो रहे हैं, they are at the same level. और यहाँ पर आपको ये टॉप टेन कॉलेजेस में नागपुर का जो कॉलेज मिलता है, नागपुर का जो कॉलेज है यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर इसका वन ऑफ द बेस्ट है। और यहाँ पर जो वेल एक्सपीरियंस टीचिंग स्टाफ आपको मिलता है, इसकी जो सबसे बड़ी फैसिलिटी यही है, कैफेटेरिया, हॉस्टल्स, ऑडिटोरियम, ये सब तो आपको मिलता ही है। इसके अलावा यहाँ पर जो एडमिशन होता है बेटा, admission is based on the NEET exam only. यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ कि नीट एग्जाम के थ्रू एडमिशन होता है, ठीक है। तो ये थे बेटा top ten colleges of India. अगर आपको कुछ मैं इसके बाद बताना चाहूँ सिर्फ नाम नाम, तो इलेवंथ नंबर पे आते हैं sir S P Narasimha Rao Telangana university, और ये बेस्ड है हैदराबाद तेलंगाना में, ठीक है। इसके बाद जो ट्वेल्थ नंबर पे जो कॉलेज आता है that is TANUVAS Tamil Nadu veterinary and animal science university Tamil Nadu, बिल्कुल। और इसकी जो रैंकिंग है एक्चुअली थोड़ी सी ऊपर होनी चाहिए थी, पर ये जो लिस्ट है शायद ये अपडेट नहीं हुई है, but it is one of the best colleges. अगर मैं इसको रखना चाहूँ, अगर मैं लिस्ट बनाता ये, तो it is one of the best colleges और मैं इसको टॉप फाइव में रखता कहीं ना कहीं। पर ये जो लिस्ट है इस वेबसाइट पर शायद इसने इसको नीचे रखा है, I don't know what is the reason, पर it is one of the best colleges, top five में ये डिजर्व करता है अपना स्पॉट। और इसके अलावा इसके अलावा जो हमारे पास कॉलेज निकल के आते हैं, थर्टीन नंबर पे जो कॉलेज है वेटनरी कॉलेज हैबल, बेंगलोर और कर्नाटका में, ये बेंगलोर कर्नाटका का एक कॉलेज है। तो ट्वेल्व थर्टीन नंबर पे एक कॉलेज आता है, इसकी भी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर दी हुई है। इसके अलावा भाई प्राइवेट कॉलेजेस भी है हमारे इंडिया में। प्राइवेट कॉलेज अगर आपको देखना है तो अमृतसर पंजाब में कॉलेज है, खाली Khalsa college of veterinary sciences, ठीक है। पर यहाँ पर थोड़ी सी फ़ीस ज़्यादा होती है, पर अगर आप लोग अफोर्ड कर सकते हो then it is one of the best colleges. Aravalli veterinary college भी है, ठीक है, सीकर गोरिया राजस्थान में ये कॉलेज है, प्राइवेट वेटनरी कॉलेज, ठीक है। और इसमें जो आपको फ़ीस लगती है डेट इज़, आप यहाँ पर देख सकते हो five to seven sorry five lakh यहाँ पर आपको पर एनम लगती है फ़ीस। तो वही है कि फ़ीस आपकी थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी, ठीक है। तो ये सारे बेटा टॉप कॉलेजेस आपके मैंने बता दिए इंडिया के आपको टॉप कॉलेजेस यहाँ पर आपको मैंने पूरी डिस्कशन करा है। और आई होप कि आप सभी लोग को वीडियो थोड़ा सा हेल्पफुल लगा होगा। मुझे पता है कि वेटनरी का इतना ज़्यादा कंटेंट अवेलेबल नहीं है, नेट पर कहीं भी आपको अवेलेबल नहीं मिलता है इतना अच्छा कंटेंट। तो आई होप कि आप सभी लोग को मेरा काम पसंद आता होगा और आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, इंस्टाग्राम पर भी मुझसे बात कर सकते हो अगर आपको कोई भी स्पेसिफिक डाउट है कि, कि किस कॉलेज में कैसे एडमिशन होता है, क्या प्रोसीजर है, कितनी कट ऑफ रहती है, व्हाट इज़ द प्रोसीजर, इसका स्कोप क्या है वेटनरी का, तो ये सब आपको मुझसे बात करनी है तो आप लोग कर सकते हो, ठीक है। And thank you very much for watching this video.
तो I know कि आप में से काफ़ी सारे लोग गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, काफ़ी सारे लोग एंट्रेंस एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो, जेई, नीट या फिर दूसरी जो ICAR की एग्ज़ाम्स है, वेटनरी की एग्ज़ाम्स है, नर्सिंग की एग्ज़ाम्स है, BMS वगैरह। तो इन सब के लिए आजकल मटेरियल मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है। तो मतलब जैसे आप YouTube पर सर्च करते हो तो आप लोग को इतना एक्सटेंसिव मटेरियल मिल नहीं पाता, जैसा आपका सिलेबस है उससे काफ़ी ज़्यादा हट के आपको मटेरियल मिलता है ऑनलाइन YouTube पर या फिर कहीं और वेबसाइट्स पर। पर अगर आप एक ऑप्शन कंसिडर करते हो मेरी तरफ से, I will recommend Unacademy. Unacademy पे आप लोग को जो है बैच कोर्सेज मिलते हैं, वहाँ पर आपका जो कोर्स है वो पूरी तरीके से डिज़ाइंड होता है। एक मतलब जैसा आपके सिलेबस में दिया हुआ है, सिलेबस के हिसाब से ही वहाँ पर पूरे कोर्सेज चलते हैं। तो आपको एक ही जगह एक प्लेटफॉर्म पर सारे courses and with the top educators of India, पूरे इंडिया में जो टॉप एजुकेटर्स है, जो टॉप के जो लोग हैं वो लोग आपको पढ़ाते हैं, टॉप के टीचर्स आपको पढ़ाते हैं। और इसी के साथ साथ लाइव लर्निंग होती है, मतलब कि जब आपको टीचर पढ़ा रहा है तो आप वो आपके सामने आपकी स्क्रीन पर है और आप उनसे कभी भी कोई भी डाउट पूछ सकते हैं। तो these are all the features of Unacademy. यहाँ पर आप लोग अगर अनअकैडमी का प्लस वाला कोर्स लेते हो जिसमें आपको कुछ और जो फीचर्स मिलते हैं, ये सब तो मैंने आपको फ्री वाले फीचर्स बताए, जो प्लस वाले कोर्स को जो फीचर्स है उसमें आपके बैच बनाएंगे, वहाँ पर आपके बैच बनाए जाएंगे और वहाँ पर आपको जो है लाइव लर्निंग के साथ साथ वहाँ पर डाउट डाउट क्लियर होते हैं और टेस्ट सीरीज़ होती है, इतने सारे आपको फीचर्स मिलते हैं। जैसे कि आप टेस्ट सीरीज़ अगर आप ज्वाइन करते हो तो आपको अगर ऑफलाइन आप कहीं पर भी टेस्ट सीरीज़ देते हो तो वहाँ पर आपको जितनी कॉस्टिंग पड़ेगी उतनी इसमें टोटल जो अनअकैडमी अनअकैडमी की जो कॉस्टिंग है उतनी उसकी टोटल कॉस्टिंग हो जाती है। मतलब कि अगर आप कहीं ऑफलाइन जाओगे और ऑफलाइन में आप जितना पैसा दोगे कोचिंग में, उससे अच्छा आपको और उससे अच्छे फीचर्स आपको अनअकैडमी पे मिल सकते हैं online at at your comfort of your home. अपने घर पे ही बैठ के आप पढ़ाई कर सकते हो। अगर आपके पास वो रिसोर्सेज नहीं है then you can enable all these courses. And अगर आपकी कोई गवर्नमेंट एग्जाम्स की प्रिपरेशन चल रही है या फिर एंट्रेंस एग्जाम्स की प्रिपरेशन चल रही है तो हो सकता है कि आपके पास वो सारे रिसोर्सेज अवेलेबल ना हो, तो अनअकैडमी पर आप लोग ये कोर्सेज लेकर के यू कैन बाय. और अगर आपको थोड़े से पैसे बचाने हैं, if you need some some discount और समथिंग एल्स, तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑफर्स आते हैं अनअकैडमी की तरफ से, रेगुलरली ऑफर्स आते रहते हैं काफ़ी सारे। आप वहाँ पर जाएंगे उनकी वेबसाइट पर, उनके ऐप पर, तो आपको काफ़ी सारे ऑफर्स मिलेंगे। और यहाँ पर एक कोड मैं आपको बता रहा हूँ, मेरा जो कोड है Arpit ten, A R P I T one zero, Arpit ten जो मेरा कोड है, जैसे ही आप इसको अप्लाई करते हैं तो आप लोग को देखने मिलता है कि टेन परसेंट आपका पैसा बच गया है। जैसे कि अगर कोई कोर्स है मान लीजिए फिफ्टी थाउजेंड का, तो उसमें अगर आप मेरा कोड लगाएंगे तो फाइव थाउजेंड रुपीज़ आपका वहाँ पर इंस्टेंटली ऑफ हो जाएंगे। तो ये आपको एक थोड़ा सा एडवांटेज मिलता है अगर आप लोग मेरा कोड लगाते हैं तो। तो ये सारे फीचर्स हैं अनअकैडमी।
के सब्सक्रिप्शन के, और आई होप कि आप सभी लोग इसका पूरी तरीके से उपयोग लेंगे, बिकॉज, uh, आज के दुनिया में आपको कोई भी अगर एक जगह पर सारी चीज़ें मिल जाती है, जैसे यूट्यूब पे भी आप कोई चीज़ें सर्च करेंगे तो आपको एक जगह पर वो मिलना बहुत मुश्किल है। पूरा कोर्स आपको एक ही जगह मिल जाए, टॉप एजुकेटर्स भी एक जगह मिल जाए, प्रैक्टिस टेस्ट मिल जाए, एक्सटेंसिव कवरेज ऑफ सिलेबस मिल जाए, तो ये सब कुछ एक जगह पर मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए अनअकैडमी ने ये सारी चीज़ों को एक जगह ला दिया है and at a very reasonable cost they are offering you the best of the courses from the best of the teachers of all over the country. तो, uh, आई होप कि आप सभी लोग एक बार ज़रूर से अनअकैडमी प्लस को ट्राई करेंगे। एंड इफ़ यू, uh, अगर आप बाय करना चाहते हैं कोर्स को तो आप लोग मेरा कोड ज़रूर लगाना, आपके थोड़े पैसे बच जाएंगे और उससे अनअकैडमी को भी फ़ायदा होगा। अर्पित टेन, अर्पित टेन कोड है मेरा, A R P I T one zero is my code. आप सभी लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं and it will benefit you in financial ways also. और इतने आपको यहाँ पर थोड़े से 10% डिस्काउंट मिल जाता है अगर आप लोग मेरा कोड लगाते हैं अर्पित टेन। तो thank you very much for watching the video till the end and please subscribe to this channel and like this video.